नमस्कार दोस्तों, आज हम Agriculture Supervisor की 28वीं Quiz series स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम एग्रीकल्चर हिंदी और जीके के 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है ओरोबैंकी है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं पूर्ण मूल परजीवी, पूर्ण तना परजीवी, आंशिक मूल परजीवी, आंशिक तना परजीवी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है पूर्ण मूल परजीवी। तो ओरोबैंकी पूर्ण मूल परजीवी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न ऊंचाई के पौधों को एक ही खेत में एक ही साथ पैदा करने को क्या कहते हैं? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं बहुल फसलों उत्पादन, बहुस्तरीय फसलों उत्पादन, संयुक्त फसलों उत्पादन, मिश्रित फसलों उत्पादन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है बहुस्तरीय फसलों उत्पादन। तो विभिन्न ऊंचाई के पौधों को एक ही खेत में एक साथ पैदा करने को बहुस्तरीय फसलोत्पादन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खड़ी फसल को काटने से पूर्व उसी खेत में दूसरी फसल को बोने को कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं मिश्रित cropping, relay cropping, intercropping, बहुफसली क्रॉपिंग। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है रिले क्रॉपिंग। तो खड़ी फसल के काटने से पूर्व उसी खेत में दूसरी फसल को बोने को रिले क्रॉपिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी फसल कीटजाल फसल है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं अरहर, धान, भिंडी, आलू। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है भिंडी। तो भिंडी ट्रैप क्रॉप है कपास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग के अनुसार भारत को कितने कृषि जलवायु खंडों में बांटा गया है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं 10, 12, 131, 15। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है 15। तो योजना आयोग के अनुसार भारत को 15 कृषि जलवायु खंडों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुख्यतः जिम्मेदार कौन है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं N two O, C O two, C O, methane. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है C O two. Carbon dioxide global warming के लिए मुख्य जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वातावरण में ओजोन परत पाई जाती है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है समताप मंडल। तो वातावरण में ओजोन समताप मंडल में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा में सी ओ टू की औसतन मात्रा उपस्थित रहती है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं zero point zero three percent, zero point three percent, three percent, one point three percent. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है 0.3%। तो मृदा में सी ओ टू की औसतन मात्रा 0.3% उपलब्ध रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झूमिंग खेती है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं फसल चक्र, फसलों को हरी अवस्था में पलटना, बिना मृदा के खेती करना, भूमि चक्र। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है भूमि चक्र। तो झूमिंग खेती भूमि चक्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति के जनक कौन है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं M S Swaminathan, S K Bansal, N E Borlaug, Verghese Kurien. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है वर्गीज कुरियन।
तो श्वेत क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसून किस भाषा का शब्द है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं ग्रीक, लैटिन, अरबी, अंग्रेजी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है अरबी। तो मानसून अरबी भाषा का शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में किस मानसून शाखा से सर्वाधिक वर्षा होती है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं अरब सागरीय शाखा से, बंगाल की खाड़ी से, भूमध्य सागरीय शाखा से, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है बंगाल सागरीय शाखा से। तो राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा अरब सागरीय शाखा से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल की क्षणिक अवस्था को क्या कहते हैं? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं बादल बनना, जलवायु, मौसम, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है मौसम। तो वायुमंडल की क्षणिक अवस्था को मौसम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क खेती की जाती है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं साढ़े सात सौ एम एम से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में, साढ़े सात सौ से साढ़े ग्यारह सौ एम एम वर्षा वाले क्षेत्रों में, साढ़े ग्यारह सौ एम एम से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में, उपयुक्त सभी में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है साढ़े सात सौ एम एम से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में। तो शुष्क खेती साढ़े सात सौ एम एम से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीआर के अनुसार कृषि जलवायु खंड कितने हैं? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं आठ, एक सौ इकतीस, बीस, पंद्रह। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है एक सौ इकतीस। तो आईसीआर के अनुसार भारत में एक सौ इकतीस कृषि जलवायु खंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी भारत में सर्दियों में बरसात किसके कारण होती है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दक्षिणी पश्चिमी मानसून के कारण, उत्तर पूर्व मानसून के कारण, पश्चिमी विक्षोभ के कारण, उपयुक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है पश्चिमी विक्षोभ के कारण। तो उत्तर भारत में पश्चिमी विक्षोभ के कारण जो वर्षा होती है उसे माउट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्रोनॉमी शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं लैटिन, ग्रीक, अंग्रेजी, फ्रेंच। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ग्रीक। तो एग्रोनॉमी शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें हैं। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं ओ टू व सी ओ टू, एस ओ टू व N O two, S O four व एन एच फोर, सी ओ व सी एफ सी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है एस ओ टू और एन ओ टू। तो अम्लीय वर्षा के लिए जो उत्तरदायी गैसें हैं वो है एस ओ टू और एन ओ टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था की स्थापना हुई। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दो हज़ार एक, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ पाँच। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उन्नीस सौ पाँच। तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था की स्थापना उन्नीस सौ पाँच में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की औसत वर्षा है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं साढ़े तीन सौ एम एम, साढ़े चार सौ एम एम, ग्यारह सौ नब्बे एम एम, पाँच सौ पचहत्तर एम एम। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है पाँच सौ पचहत्तर एम एम। तो राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा पाँच सौ पचहत्तर एम एम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई सी आर की स्थापना हुई। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं उनतीस जुलाई उन्नीस सौ उनतीस, सोलह जुलाई उन्नीस सौ उनतीस, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच, सोलह जुलाई उन्नीस सौ पाँच। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है सोलह जुलाई उन्नीस सौ उनतीस। तो आई सी आर की स्थापना सोलह जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठंडा बादल निर्माण हेतु कौन सा तत्व काम में आता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं N A C L, A I, M G O, M G S O four. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है A G I, silver iodide. Next question है, मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान कितने दिनों के लिए किया जाता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं एक से दो दिन, तीन से दस दिन, ग्यारह से पंद्रह दिन, पंद्रह से अधिक। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है तीन से दस दिन। तो मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान तीन से दस दिन के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्षा का दिन किसको कहते हैं? यदि दो पॉइंट पाँच एम एम से अधिक वर्षा हो, जीरो पॉइंट पाँच एम एम से अधिक वर्षा हो, दो पॉइंट पाँच एम एम से कम वर्षा हो, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दो पॉइंट पाँच एम एम से अधिक वर्षा हो तो उसे वर्षा का दिन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु में सर्वाधिक वर्षा कराने वाला मानसून है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दक्षिणी पश्चिमी मानसून, उत्तर पूर्वी मानसून, पश्चिमी विक्षोभ, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उत्तर पूर्वी मानसून। तो तमिलनाडु में सर्वाधिक वर्षा करवाने वाला मानसून जो है वो है उत्तर पूर्वी मानसून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर स्थिरांक का मान है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं one point nine four calorie centimetre प्रति सेकंड, वन पॉइंट नाइन फोर वोट प्रति सेंटीमीटर प्रति मिनट, वन पॉइंट नाइन फोर कैलोरी प्रति सेंटीमीटर प्रति मिनट, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है वन पॉइंट नाइन फोर कैलोरी प्रति सेंटीमीटर प्रति मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल आपतित सूर्य किरणों को ज्ञात करने का यंत्र है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं pyranometer, pyrheliometer, Campbell Stokes, quantum sensor. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है पायरेनोमीटर। तो पायरेनोमीटर द्वारा कुल आपतित सूर्य किरणों को ज्ञात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी ए आर होती है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं चार सौ से नौ सौ एन एम, तीन सौ से सात सौ एन एम, नौ सौ से बारह सौ एन एम, चार सौ से सात सौ एन एम। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है चार सौ से सात सौ नैनोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन मेटेरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट की स्थापना कहाँ हुई? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं उन्नीस सौ बत्तीस पुणे, उन्नीस सौ बत्तीस दिल्ली, अठारह सौ पचहत्तर पुणे, अठारह सौ पचहत्तर दिल्ली। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है अठारह सौ पचहत्तर पुणे। तो इंडियन मेटेरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में पुणे में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप ह्रास में कितने सेल्सियस की गिरावट होती है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं छः पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस, पाँच पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस, चार पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस, सात पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है छः पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस। तो प्रति किलोमीटर के अनुसार छः पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस तापमान में ह्रास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्पोत्सर्जन दर को मापा जाता है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं पान इवापोरीमीटर, पोटोमीटर, लाइसिनोमीटर, टेंसियोमीटर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है पोटोमीटर। तो वाष्पोत्सर्जन दर को पोटोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्रो वाटरशेड कितने हेक्टेयर क्षेत्र का होता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दस हज़ार से पचास हज़ार, पचास हज़ार से अधिक, एक हज़ार से दस हज़ार, दस से सौ। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है पचास हज़ार से अधिक। तो मैक्रो वाटरशेड पचास हज़ार हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परावर्तित करने वाला वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं केओलिन, साइकोसेल, एट्राजिन, सिलिकॉन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है केओलिन। तो परावर्तित करने वाला वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ केओलिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोबिलीफ किस प्रकार का वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं स्टोमेटा बंद करने वाला, परावर्तित करने वाला, फिल्म बनाने वाला, वृद्धि अवरोधक। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है फिल्म बनाने वाला। तो मोबोलीफ फिल्म बनाने वाला वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएमए किस प्रकार का वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं वृद्धि अवरोधक, परावर्तित करने वाला, फिल्म बनाने वाला, रंध्र बंद करने वाला। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है रंध्र बंद करने वाला। तो पीएमए रंध्र बंद करने वाला वाष्पन प्रतिरोधी पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि अवरोधक पदार्थ है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं केओलिन, साइकोसेल, एट्राजीन, ऑयल। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है साइकोसेल। तो साइकोसेल वृद्धि अवरोधक पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल उपयोग दक्षता की इकाई है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं किलोग्राम प्रति हेक्टेयर सेंटीमीटर, एरिया प्रति हेक्टेयर सेंटीमीटर, बोथ, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दोनों। तो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर सेंटीमीटर और एरिया प्रति हेक्टेयर सेंटीमीटर दोनों ही जल उपयोग क्षमता की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान की जल मांग है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं बारह सौ पचास एम एम, अठारह सौ एम एम, दो हज़ार एम एम, बाईस सौ पचास एम एम। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है बारह सौ पचास एम एम। तो धान की जल मांग बारह सौ पचास एम एम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर सेंटीमीटर पानी कितना होता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं एक हज़ार लीटर, एक लाख लीटर, दस लाख लीटर, दस टन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है एक लाख लीटर। तो एक हेक्टेयर सेंटीमीटर में पानी एक लाख लीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की जल मांग कितनी होती है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं नौ सौ से पच्चीस सौ एम एम, पाँच सौ से सात सौ एम एम, पाँच सौ से आठ सौ एम एम, सात सौ से तेरह सौ एम एम। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है सात सौ से तेरह सौ एम एम। तो कपास की जलमांग सात सौ से तेरह सौ एम एम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्यूबिक मीटर में कितने जल की मात्रा होती है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं एक हज़ार लीटर, दस हज़ार लीटर, सौ लीटर, अट्ठाईस पॉइंट चार लीटर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है एक हज़ार लीटर। तो एक क्यूबिक मीटर में एक हज़ार लीटर पानी की मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्का की क्रांतिक अवस्था है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं टेसलिंग, सिल्किंग, दोनों, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दोनों। तो मक्के में क्रांतिक अवस्था टेसलिंग और सिल्किंग दोनों है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्र जल उपयोग क्षमता होती है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं डब्लू बटे डब्लू आर, वाई बटे ई टी, वाई बटे सी यू, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है वाई बटे डब्लू आर।
तो जल उपयोग क्षमता वाई बटे डब्ल्यू आर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघु सिंचाई योजना होती है, तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दो हज़ार से दस हज़ार हेक्टर, दो हज़ार से कम हेक्टर, दस हज़ार से अधिक हेक्टर, पाँच हज़ार से कम हेक्टर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दो हज़ार से कम हेक्टर में। तो लघु सिंचाई योजना दो हज़ार से कम हेक्टर में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक हेक्टर कितने एकड़ के बराबर होता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं जीरो पॉइंट चार एकड़, दो पॉइंट चार सात एकड़, पच्चीस सौ तीस एकड़, एक पॉइंट चार सात एकड़। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दो पॉइंट चार सात एकड़। तो एक हेक्टर दो पॉइंट चार सात एकड़ के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नहर योजना से सिंचाई करने के लिए फुहारा पद्धति का उपयोग करना अनिवार्य है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं चंबल नहर, इंदिरा गांधी नहर, भाखड़ा नहर परियोजना, नर्मदा नहर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है नर्मदा नहर। तो नर्मदा नहर से सिंचाई करने के लिए फुहारा पद्धति का उपयोग अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Institute of Sugar Cane Research कहाँ स्थित है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कानपुर, वाराणसी, कोयम्बटूर, लखनऊ। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है लखनऊ। तो Indian Institute of Sugar Cane Research Lucknow में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं तीन सौ अट्ठाईस मिलियन हेक्टर, तीन सौ छः मिलियन हेक्टर, दो सौ अट्ठाईस मिलियन हेक्टर, तीन सौ अड़तीस मिलियन हेक्टर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है तीन सौ अट्ठाईस मिलियन हेक्टर। तो भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल तीन सौ अट्ठाईस मिलियन हेक्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं चार दिसंबर, तीन दिसंबर, पाँच दिसंबर, छः दिसंबर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है पाँच दिसंबर। तो विश्व मृदा दिवस पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष किस वर्ष को मनाया गया था? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार सत्रह। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दो हज़ार पंद्रह। तो अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष दो हज़ार पंद्रह को मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परंपरागत कृषि विकास योजना कब शुरू हुई? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार चौदह। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दो हज़ार पंद्रह। तो परंपरागत कृषि विकास योजना दो हज़ार पंद्रह को शुरू हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन किस वर्ष शुरू हुआ था? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं रबी दो हज़ार चौदह, रबी दो हज़ार छः, रबी दो हज़ार आठ, रबी दो हज़ार सात। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है रबी दो हज़ार सात। तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन रबी दो हज़ार सात में शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइब्रिड धान को भारत में किस वर्ष विकसित किया गया था? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ चौरासी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उन्नीस सौ चौरानवे। तो हाइब्रिड धान को भारत में उन्नीस सौ चौरानवे में विकसित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं अलवर, जयपुर, भरतपुर, कोटा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है भरतपुर। तो राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनहरी क्रांति किससे संबंधित है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं फल उत्पादन से, आलू उत्पादन से, कपास उत्पादन से, फसलों के उत्पादन से। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है फल उत्पादन से। तो सुनहरी क्रांति फल उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतत हरित क्रांति शब्द किसने दिया? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं doctor M S Swaminathan, William God, Norman E Borlaug, doctor R S Parondha. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। तो सतत हरित क्रांति शब्द डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज सूचकांक होता है तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं हज़ार दानों का भार, पाँच सौ दानों का भार, दस दानों का भार, सौ दानों का भार। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है सौ दानों का भार। तो बीज सूचकांक सौ दानों का भार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरा व उटेरा किस प्रकार की फसल के अंतर्गत आते हैं? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं मिश्रित फसल, रटून फसल, रिले फसलें, मिश्रित खेती। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है रिले फसलें। तो पेरा व उटेरा रिले फसलों के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिश्चित फसल को निश्चित भूमि पर उगाना कौन सी खेती होती है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं झूम खेती, फसल चक्र, मिश्रित खेती, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है फसल चक्र। तो अनिश्चित फसल को निश्चित भूमि पर उगाना फसल चक्र कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा का प्रथम उत्खननकर्ता कौन था? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं Bibi Lal BK Thapar, Bibi Lal H D Sankalia, R C Agarwal, H D Sankalia, BK Thapar. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है बीबी लाल बीके थापर। तो कालीबंगा का प्रथम उत्खननकर्ता बीबी लाल बीके थापर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा चूरू, आहड़ उदयपुर, गणेश्वर सीकर, विराट जयपुर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा चूरू। तो कालीबंगा हनुमानगढ़ में है, चूरू में नहीं है, तो ये वाला सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं ब्रजवासी लाल, बालकृष्ण थापर, अमलानंद घोष, दशरथ शर्मा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है अमलानंद घोष। तो कालीबंगा को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय अमलानंद घोष को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोहरी रक्षा प्राचीर के साक्ष्य राजस्थान के किस सभ्यता से प्राप्त हुए? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं आहड़, कालीबंगा, विराट, वागोर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा। तो दोहरी रक्षा प्राचीर के साक्ष्य कालीबंगा सभ्यता से प्राप्त हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इतिहासवेदा ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कहा? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं अमलानंद घोष, दशरथ शर्मा, पिगट, व्हीलर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है दशरथ शर्मा। तो दशरथ शर्मा ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सभ्यता को दोहरे परकोटे की सभ्यता कहा गया? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं विराट, बरोर, जोधपुर, कालीबंगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा। तो कालीबंगा को दोहरे परकोटे की सभ्यता कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन सरस्वती नदी के किनारे स्थित राजस्थान की सबसे प्राचीन नगरीय सभ्यता का नाम। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, आहड़, नलियासर, बालदाथल। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा। तो प्राचीन सरस्वती नदी के किनारे जो प्राचीन नगरीय सभ्यता थी वो थी कालीबंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ के अवशेष से यह पता चलता है कि विश्वविख्यात सिद्ध सभ्यता राजस्थान में विकसित हुई? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा।
तो कालीबंगा के अवशेष से यह पता चलता है कि विश्व विख्यात सैंधव सभ्यता राजस्थान में विकसित हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की किस सभ्यता को ताम्रवर्ती सभ्यता कहते हैं? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, आहड़, विराट, गणेश्वर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आहड़। तो आहड़ सभ्यता को राजस्थान की ताम्रवर्ती सभ्यता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विद्वान ने आहड़ सभ्यता का समृद्धि काल 1900 से 1200 ईसा पूर्व तक माना है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं doctor V N Mishra, R C Agarwal, H D Sankalia, Gopinath Sharma. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है गोपीनाथ शर्मा। तो गोपीनाथ शर्मा ने आहड़ सभ्यता का समृद्धि काल 1900 से 1200 ईसा पूर्व माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरास्थल आहड़ को किस वंश ने अपनी राजधानी के रूप में अपनाया? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं परमार वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश, चौहान वंश, गुहिल वंश। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है गुहिल वंश। तो गुहिल वंश ने आहड़ को अपने वंश की राजधानी के रूप में अपनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगर योजना, साफ सुथरे राजमार्ग, फर्श में लगी अलंकृत ईंटें किस सभ्यता की विशेषता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, वागोर, आहड़, पीलीबंगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा। तो कालीबंगा सभ्यता में नगर योजना, साफ सुथरे राजमार्ग व फर्श पर लगी हुई अलंकृत ईंटें मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से एक घर में एक साथ छह चूल्हे मिले। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, आहड़, गिलूंड, वागोर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आहड़। तो आहड़ सभ्यता में एक घर में एक साथ छह चूल्हे मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकानों से पानी निकालने की वैज्ञानिक पद्धति चक्रकूप किस सभ्यता की विशेषता थी? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं आहड़, गिलूंड, ओजियाना, कालीबंगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आहड़। तो मकानों से पानी निकालने की वैज्ञानिक पद्धति चक्रकूप आहड़ सभ्यता की विशेषता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहड़ सभ्यता की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं R C Agarwal, colonel Tod, Dasharath Sharma, Akshayakirti Vyas. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है अक्षयकीर्ति व्यास। तो आहड़ सभ्यता की खोज अक्षयकीर्ति व्यास ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाज रखने के लिए बड़े मर्द बांड जिन्हें गोरे या कोठे कहते हैं किस प्राचीन सभ्यता से प्राप्त हुए? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं ओजियाना, कालीबंगा, जोधपुर, आहड़। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आहड़। तो अनाज रखने के बड़े मर्द बांड जिन्हें गोरे या कोठे कहते हैं आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोफेसर एच डी सांकलिया के नेतृत्व में किस सभ्यता का उत्खनन हुआ? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर, विराट। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आहड़। तो प्रोफेसर एच डी सांकलिया के नेतृत्व में आहड़ सभ्यता का उत्खनन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा युग्म सही नहीं है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा घग्गर नदी, आहड़ हनुमानगढ़, कालीबंगा हनुमानगढ़, आहड़ आयड़ नदी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आहड़ हनुमानगढ़। तो ये वाला जो ऑप्शन है ये गलत है, बाकी ये तीनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी निम्नलिखित में से आहड़ सभ्यता के स्थलों से संबंधित नहीं है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं चावल, लकड़ी की नाली, तांबे की वस्तु, उत्खनन, एच डी सांकलिया। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है लकड़ी की नाली। तो लकड़ी की नाली आहड़ सभ्यता से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनास संस्कृति निम्न में से किस स्थल से संबंधित है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं विराट, आहड़, कालीबंगा, गणेश्वर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आहड़।
तो बनास संस्कृति आहड़ से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहड़ सभ्यता के लोगों की अर्थव्यवस्था का मुख्य आहार क्या था? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कृषि, पशुपालन, उद्योग धंधे, मत्स्य पालन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उद्योग धंधे। तो आहड़ सभ्यता के लोगों की अर्थव्यवस्था का मुख्य आहार उद्योग धंधे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं, यह एक नगरीय सभ्यता थी, यह हनुमानगढ़ जिले में है, यहाँ उत्खनन कार्य से हड़प्पा व पूर्व हड़प्पा कालीन सभ्यता के अवशेष मिले, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उपरोक्त सभी। तो ये सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में तंदूर के समान चूल्हे किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त किए गए? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, आहड़, वालाथल, लागूरा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा। तो वर्तमान में तंदूर के समान चूल्हे कालीबंगा सभ्यता से प्राप्त किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वप्रथम भूकंप के साक्ष्य कहाँ मिले? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल, आहड़। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है कालीबंगा। तो विश्व में सर्वप्रथम भूकंप के साक्ष्य कालीबंगा से प्राप्त हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा किस भाषा का शब्द है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं यूनानी, ग्रीक, सिंधी, अंग्रेजी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है सिंधी। तो कालीबंगा सिंधी भाषा का शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहां ए आ के पश्चात ए ए आने पर ए तथा ए आ के पश्चात ओ ओ आने पर ओ बनता है, यह किस स्वर संधि में बनता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दीर्घ स्वर संधि, यण संधि, वृद्धि स्वर संधि, किसी भी संधि में नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है वृद्धि स्वर संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शब्द का संधि विच्छेद असत्य है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं धन प्लस ऐसना धनेसना, प्रिय प्लस एबी प्रिय बी, वित प्लस ऐसना वितेसना, उपरोक्त सभी सत्य है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उपरोक्त सभी सत्य है। तो इन सभी में सही संधि विच्छेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि संधि का उदाहरण है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं वसुदेव, मतक्य, महेश्वर्य, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उपरोक्त सभी। तो ये सभी वृद्धि संधि के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमोषद शब्द का संधि विच्छेद होगा। तो इसमें जो ऑप्शन दे रखे हैं वो है परम प्लस औषध, परमो प्लस औषध, परमा प्लस औषध, परम प्लस औषध। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है फर्स्ट ऑप्शन परम प्लस औषध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रोषध में कौन सी संधि है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है वृद्धि संधि। तो मंत्रोषध में वृद्धि संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल प्लस ओक से कौन सा संधि शब्द बनेगा? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं जलोक, जलाक, जलोक, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है थर्ड ऑप्शन जलोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधि प्लस अधीन से कौन सा संधि शब्द बनेगा? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं अध्यधीन, अधिधीन, अध्याधीन, अध्याधीन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है अध्यधीन, फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यण संधि का उदाहरण है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं गति प्लस अवरोध गत्यावरोध, मति प्लस अनुसार मत्यानुसार, अधि प्लस आदेश, अध्यादेश, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उपरोक्त सभी। तो ये सभी यण संधि के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लध्वोष्ठ शब्द में कौन सी संधि है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं यण संधि, अयादि संधि, दीर्घ संधि, कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है यण संधि। तो लदोष्ट शब्द में यण संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यण संधि का उदाहरण है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं साधवाचरण, मधुरी, पितृनुमति, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उपरोक्त सभी। तो ये सभी यण संधि के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदर्पण शब्द का संधि विच्छेद होगा। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं नदी प्लस अर्पण, नद प्लस अर्पण, नदी प्लस यर्पण, नद्य प्लस अर्पण। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है नद प्लस अर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से शब्द का संधि विच्छेद गलत है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं न्यून, नी प्लस ऊन, प्रत्युषण, प्रति प्लस उस, तन्वंगी, तनु प्लस अंगी, स्वागत, सब प्लस आगत। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है स्वागत, सब प्लस आगत। ये वाला जो संधि विच्छेद है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होत्रिच्छा शब्द का संधि विच्छेद होगा। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं होत्री प्लस इच्छा, होत्र प्लस इच्छा, होत्र प्लस इच्छा, होर्त प्लस इच्छा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है सेकंड ऑप्शन, होत प्लस इच्छा। और आज का हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है वो है असत्य शब्द का चयन कीजिए। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं धात्विक, प्रवेशक, गत्यावरोध, संख्यागमन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है गत्यावरोध। तो ये वाला जो शब्द है ये असत्य शब्द है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।